Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे coal India के बारे में, जो कि एक बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव खबर निकल के आई है। और इस खबर के चलते मुझे लगता है कि coal India में आपको एक अच्छा सा रिवर्सल देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें पिछले दिनों की तो तकरीबन एक सौ रुपये तक के हाई बनाए थे और वहाँ से हमें अच्छी खासी करेक्शन देखने को मिल चुकी है। जिन लोगों ने ऊपर के लेवल पर खरीदारी की है उन लोगों के लिए एक राहत की सांस वो लोग ले सकते हैं और मुझे लगता है कि बहुत ही बढ़िया एक रिवर्सल आपको देखने को मिल सकता है। तो खबर के बारे में हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे और आगे किस तरह की मोमेंटम शेयर प्राइस के ऊपर देखने को मिल सकती है, आगे क्या लेवल और टारगेट नजर आ सकते हैं उसके ऊपर भी हम पूरा डिटेल में एनालिसिस करेंगे। जो कि फ्राइडे के दिन देखा जाए तो एक परसेंट के आसपास की तेज़ी के साथ ही क्लोजिंग देखने को मिली, यानी पॉजिटिव ही क्लोजिंग रही थी और खरीदारी भी अच्छी खासी देखने को मिल रही थी। तो जो खबर निकल के आई है उसके ऊपर एक नज़र कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें और चैनल बनाया है तो ऐसे जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम एनर्जी वर्ल्ड डॉट कॉम की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और जो खबर निकल के आई है वो आप लोगों के सामने है। और शायद आपको पता होगा कि coal India जो कि कोल माइनिंग में काफ़ी बड़ा बिजनेस है coal India का, और पिछले कुछ दिनों हमें ये भी सुनने को मिला था कि coal India अपने बिजनेस को डाइवर्सिफाई करेगा और बिजनेस को डाइवर्सिफाई को लेकर एक बहुत ही बड़ी यहाँ पे खबर देखने को मिल रही है कि coal India को तकरीबन 100 megawatt solar power purchase agreements का यहाँ पे दोस्तों एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है, एक यहाँ पे ऑर्डर मिला है, उसके बारे में हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं गुजरात ऊर्जा विकास निगम की ओर से 100 megawatt solar power purchase agreements हुआ है, यानी 25 साल तक coal India के पास से गुजरात ऊर्जा विकास निगम पावर परचेस करेगा 100 मेगावाट्स। तो इस तरह की दोस्तों यहाँ पे खबरें निकल के आ रही है और इस खबर का इंपैक्ट हमें डेफिनेटली शेयर प्राइस के ऊपर भी देखने को मिल सकता है। और साथ में देखा जाए तो coal India अपने बिजनेस को डाइवर्सिफाई करता हुआ फाइनली नजर आ रहा है। और यहाँ पे coal India की ओर से ऐसी भी खबरें निकल के आ रही है कि 2024 खत्म होने से पहले 3000 मेगावाट सोलर पावर जनरेशन्स का उसका दोस्तों टारगेट है। और यहाँ पे जो वो इन्वेस्टमेंट्स करेंगे वो तकरीबन 13,500 करोड़ का सोलार पावर प्रोजेक्ट्स में उसका इन्वेस्टमेंट्स रहेगा। तो इस तरह की दोस्तों यहाँ पे खबर निकल के आ रही है जो कि अपना आप में काफ़ी बड़ी और तगड़ी खबर है। और साथ में coal India अपने बिजनेस को काफ़ी बड़े पैमाने में डाइवर्सिफाई करता हुआ हमें नजर आ रहा है। और ये जो ऑर्डर मिला है गुजरात ऊर्जा निगम की ओर से, उसका जो इन्वेस्टमेंट्स रहेगा coal India का वो तकरीबन 442 करोड़ का इन्वेस्टमेंट्स रहेगा। और इस इन्वेस्टमेंट्स के जरिए 100 मेगावाट्स का दोस्तों सोलर पावर प्रोजेक्ट स्थापित करता हुआ हमें coal India नजर आएगा। तो इस तरह की यहाँ पे खबर देखने को मिल रही है और मुझे लगता है कि अपने आप में काफ़ी बड़ी खबर है और काफ़ी पॉजिटिव खबर साबित हो सकती है coal India के लिए। और देखा जाए तो अच्छी खासी हमें करेक्शन देखने को मिल चुकी है और अब कहीं ना कहीं खरीदारी का एक बढ़िया मौका आपको coal India में देखने को मिल सकता है। तो आगे किस तरह की मोमेंटम शेयर प्राइस के ऊपर देखने को मिलती है उसके ऊपर हम डिटेल में एनालिसिस करते हैं। उससे पहले फ्राइडे के दिन के कारोबार की सिचुएशन की बात करूँ तो nse की वेबसाइट के ऊपर मैंने coal India को सर्च करके रखा हुआ है।
और जैसा कि आप देख सकते हैं एक रुपये पच्चीस पैसे की बढ़ोतरी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली थी। प्रीवियस क्लोजिंग की बात करें तो एक सौ पच्चीस रुपये पाँच पैसे पे प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी और ओपनिंग की बात करें तो एक सौ चौबीस रुपये पंचानवे पैसे पे ऑलमोस्ट फ्लैट ही ओपनिंग देखने को मिली थी। हाई बनाया एक सौ सत्ताईस रुपये पच्चीस पैसे का और लो जहाँ पे ओपनिंग देखने को मिली उसके आसपास ही देखने को मिल रहा है। और फाइनली जो क्लोजिंग देखने को मिल रही है वो एक सौ छब्बीस रुपये पच्चीस पैसे पे। और डिलीवर परसेंटेज की बात करें तो जो क्वांटिटी ट्रेड हुई थी वो तकरीबन नब्बे लाख बयानवे हज़ार क्वांटिटी ट्रेड हुई थी, जिसमें से डबल क्वांटिटी की बात करें तो तीस लाख चौंतीस हज़ार क्वांटिटी हमें डबल क्वांटिटी नजर आ रही है। डबल परसेंटेज निकल के आ रहे हैं और तैंतीस परसेंट से भी ज़्यादा के डबल परसेंटेज देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अच्छी खासी हमें खरीदारी भी देखने को मिल रही है और कहीं ना कहीं खरीदारी होती हुई coal India में नजर आ रही है। अब हम चार्ट के ऊपर देखते हैं कि आगे किस तरह की मोमेंटम शेयर प्राइस के ऊपर नजर आ सकती है। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं coal India का चार्ट मैंने वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं। और जैसा मैंने आपको बताया एक सौ बासठ रुपये से मैं अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली और अब कहीं ना कहीं जो लो बनाया था वो एक सौ तीस रुपये के आसपास हमें लो बनाता हुआ coal India नजर आ रहा है। और देखा जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों पिछली बार भी कहीं ना कहीं हमें एक सौ पच्चीस रुपये के आसपास से ही रिवर्सल देखने को मिले थे। जैसा कि आप देख सकते हैं 125 से एक अच्छा अप मूव देखने को मिला था और फिर इसी लेवल के आसपास हमें कहीं ना कहीं coal India अभी फिलहाल ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। और दोस्तों यहाँ पे आप चार्ट के ऊपर ध्यान दोगे तो यहाँ पे देखा जाए तो पिछले तीन दिनों का हाई को ब्रेक करके यहाँ पे ऊपर की तरफ हमें क्लोजिंग देखने को मिली है। जैसा कि आप देख सकते हैं पिछले तीन दिन की कैंडल्स यहाँ पे आप देख सकते हैं और फ्राइडे के दिन की आप कैंडल देख सकते हैं, हमें पिछले तीन दिन के हाई को ब्रेक करके ऊपर की तरफ ही क्लोजिंग देखने को मिल रही है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि यहाँ से एक बढ़िया रिवर्सल आपको coal India में देखने को मिल सकता है। अगर आपने पोजीशन ऑलरेडी बना के रखी है coal India में ऊपर के लेवल पे तो आप अपनी पोजीशन को 120 के एसएल के साथ यहाँ पे दोस्तों होल्ड कर सकते हैं। और अभी भी एक खरीदारी का काफ़ी बढ़िया मौका है 125 126 के आसपास। और पहला रजिस्ट्रेशन लेवल देखने को मिल सकता है वो एक सौ तीस रुपये का। 130 के ऊपर निकलता है तो फिर यहाँ पे एक बढ़िया अपमूव आपको देखने को मिल सकता है। और आपको जो पहला टारगेट देखने को मिल सकता है वो डेढ़ सौ रुपये तक के भी आपको टारगेट देखने को मिल सकता है और उसके ऊपर एक सौ बासठ रुपये का। तो ऊपर के लेवल पे दो रजिस्टेंस लेवल यहाँ पे निकल के आ रहे हैं और बड़े टारगेट यहाँ पे आपको coal India में देखने को मिल सकते हैं। और खरीदारी का काफ़ी बढ़िया यहाँ पे लेवल है दोस्तों और अच्छी खासी करेक्शन भी देखने को मिल चुकी है। तो ऊपर के लेवल पे आपने खरीदारी करके रखी है तो अभी दोस्तों आप घबराने की और डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे लगता है कि एक बढ़िया यहाँ पे आपको रिवर्सल देखने को मिल सकता है। कुछ दिन के लिए आपको पेशेंस के साथ होल्ड करके रखना पड़ेगा coal India को, बढ़िया ही आपको एक अच्छा रिवर्सल देखने को मिल सकता है। तो इन लेवल को दोस्तों आप वॉच आउट कर अपना स्टडी कंडक्ट कर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनाए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पर नया है तो ऐसे जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you again for watching this video.